नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि पेग एंटी टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, पेग एंटी टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और पेग एंटी टैबलेट की वज़से क्या साइड पेग एंटी टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है, पेग एंटी टैबलेट के अंदर सौल्ट कंपोजिशन प्रेगा बेलिन 75MG और नौर्ड चुक्तिलिन 10MG होता है, पेग एंटी टैबलेट का उप्योग नियूरोपैथिक दर्ध को ठी करने के ल हाथों व पैरों का सुन्न पड़ जाना, मास पेशियों में कमजोरी होना और बिजली के करण की तरह जटके के साथ दर्ध होना आधी लक्षन नियूरोपैथिक दर्ध होने पर हो सकते हैं डाइबिटीज होने पर, शराब का अधिक सेवन करने पर, शरीर में विटामिन B12 की कमी होने पर, शरीर में कमजोरी होने पर, शरीर में खोन की कमी होने पर और रीड की हड़ी से संबंधित कोई समस्या होने पर नियूरोपैथिक दर्ध होने का जोखिम अधिक हो जाता है इसके अलावा फाइब्रोमायल्जिया होने पर भी पेग एंटी टैबलेट का उप्योग किया जाता है। फाइब्रोमायल्जिया होने पर पुरे शरीर में दर्थ होने लग जाता है और शरीर में ठकान रहने की समस्या हो सकती है। इसके अलावा पेग एंटी टैबलेट मिर्गी और दौरों को भी कंट्रोल करने में मदद करती है जिन व्यक्तियों को मिर्गी या दौरे आते हैं ऐसे व्यक्तियों को भी डॉक्तर अन्य दवाओं के साथ पेग एंटी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है इसके अलावा कमर में दर्ध होने पर, रीड की हड़ी में कोई चोट लगने पर और डाइबिटिक नियूरोपेथी होने पर भी डॉक्तर पेग एंटी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में पेग एंटी टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। हाथों वपेरों में सूजन होना, आखों से धुंदला दिखाई देना, पसीना अधिक आना और शरीर में ठकान होना आधी साइड इफेक्स पेग एंटी टैबलेट की वज़ह से हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे कि पेग एंटी टैबलेट को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है। पेग एंटी टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर पेग एंटी टैबलेट को दिन में एक ही बार और शाम को सोते समय लेने की सलाह देते हैं. पेग एंटी टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको पेग एंटी टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए. दोस्तों अगर आ करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले. अब हम डिसकस करेंगे कि पेग एंटी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. पेग एंटी टैबलेट के साथ अंगूर, अंगूर का जूस या खट्टे फलो के जूस का सेवन नहीं करना चाहिए. क्योंकि पेग एंटी टैबलेट के साथ खट्टे फलो का सेवन करने की वज़़ से अन्वान्टिज साइड इफेक्स हो सकते हैं. पेग एंटी टैबलेट की वज़़ज से तवचा धूप के प्रती बहुत ज्यादा समवेधन शील हो जाती है, जिसकी वज़़ज से सन्बन होने का जोखिम अधिक हो जाता है. इसलिए आपको तेज धूप में बाहर जाने से बचना चाहिए. अगर आपको किसी कारणवर्ष धूप में जाना भी पड़ता है, तो आपको सूरज की धूप में जाने से पहले अपने चेहरे पर संस्क्रीन लोशन को लगाना चाहिए. या आप धूप से बचाव करने के लिए अंब्रेला यानी छत्ते का भी प्रयोग कर सकते हैं. पेग एंटी टैबलेट को लेने के बाद जाइविंग और ऐसी मशीनों पर काम नहीं करना चाहिए, जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती है. क्यों पेग एंटी टैबलेट के साथ शराप का सेवन करने की वज़ह से नीम आने की समस्या ज्यादा गंभीर हो सकती है. और सीरियस साइड इफेक्ट्स होने का भी जोखिम अधिक हो जाता है. लिवर या किड्नी की कोई गंभीर बीमारी होने पर पेग एंटी टैबलेट को लेन रेक्मेंडेड नहीं होता है. इसलिए इन कंडीशन्स में डॉक्तर की सला के बिना पेग एंटी टैबलेट को नहीं लेना चाहिए. प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तंपान करा रही महिलाओं के लिए पेग एंटी टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित वर रेक्मेंडेड न आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.